अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स? तो मैंने आज बनाई है Meethi tikiyan. तो आप लोग भी इसे बनाइएगा। मैं आप लोग को इधर दो टिप्स देना चाहूँगी जल्दी से। सबसे पहले तो ये कि जो मैंने इंग्रेडिएंट्स रखे हैं सेम क्वांटिटी बिल्कुल वैसे ही आपने यूज़ करना है, ठीक है। अगर आप कम करना चाहते हैं तो उसका हाफ कम करें, अगर आप ज़्यादा करना चाहते हैं तो उसका डबल कर दें, लेकिन क्वांटिटी सही होनी चाहिए। दूसरी टिप, बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने इसको फ्राई करना है। चलें बनाते हैं। सबसे पहले जो है एक बॉल ले लें, इसमें हम बॉल ले लें या जग ले लें, इसमें हाफ कप मैंने डाला है दूध। इससे हम गूंदेंगे, ठीक है, इस मिक्सचर से। हाफ कप मैंने दूध डाला है, ये गर्म होना चाहिए। फिर एक कप मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ पाँच टेबल स्पून घी के, सही है। तो ये मैंने तीन चीज़ें डाली हैं। अब इसको आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें, बहुत अच्छे से मिक्स करना है और जब तक मिक्स करना करते रहना है जब तक आपकी जो शुगर है वो डिज़ोल्व ना हो जाए। करते जाएं करते जाएं, थक जाएं कर करके। अब इस पॉइंट पर जो है शुगर काफ़ी डिज़ोल्व हो चुकी है, ये देखें। हाँ जी, अब शुगर जो है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो गई है। अब हम इसे साइड पर रखते हैं और हम लोग बनाते हैं दूसरा मिक्सचर, टिकिया का मिक्सचर। उसके लिए हमें चाहिए होगा दो कप मैदा। अगर आप इसकी हाफ क्वांटिटी चाहते हैं तो हर चीज़ इसकी हाफ कर दीजिएगा। अगर आप एक कप का बनाना चाहते हैं तो एक कप, ओके। अब इसमें आप डाल दें सूजी थ्री बाय फोर कप, मतलब हाफ कप से थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, ओके। अब इसमें आप तीन टेबल स्पून तिल के डाल दीजिए। अब इसमें खोपरा आप डाल दीजिए, बिल्कुल ये ग्राइंड किया हुआ है बिल्कुल। आ, तो ये तीन टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिए हैं खोपरे के। और इसमें हाफ टी स्पून मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया है। अब इन इंग्रेडिएंट्स को भी बहुत अच्छे से आपने मिक्स करना है, हर चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए एक दूसरे में, बिल्कुल अच्छे से।
अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है बिल्कुल। अब हम आ, इसको गूंदते हैं। अब वो जो हमने मिक्सचर बनाया हुआ था उसको थोड़ा थोड़ा सा डाल के आपने जो है गूंदना है, एकदम सारा नहीं डाल दीजिएगा और बस फिर गूंदते जाएं। एंड पे वो मिक्सचर थोड़ा सा बच भी जाएगा। आपने सारा मिक्सचर नहीं डालना, आपने ध्यान रखना है, थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर डाल के गूंदना है। जब आपकी डो बन जाएगी तो आप लोगों ने वो वाला मिक्सचर साइड पे कर देना है और मज़ीद ऐड नहीं करना। ओके, अच्छे से गूंद लें। ये बिल्कुल अब ये तैयार हो चुका है, ठीक है। आ, मिक्सचर बच गया था मेरा थोड़ा। अब इसको मैं कवर कर दूंगी और ट्वेंटी मिनट्स के लिए ऐसे ही रख दूंगी। ओके, ट्वेंटी मिनट्स बाद अब मैं आ गई हूँ इसका पेड़ा बना के, और मैंने अपने हाथों पे ऑयल लगा लिया था। आ, थोड़े से आ, सेट करना होता है इसको, ठीक है। तो इसके बाद आप पेड़ा बना लें और मैदा थोड़ा सा, वही मैदा थोड़ा सा इस पर लगा के आपने बेल लेना है इसको, वरना ये चिपक जाएगा अगर आपने मैदा नहीं लगाया। और ये देखें, जब आप कटर से काटने लगे तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसकी एक बॉर्डर की साइड होती है, ठीक है, वो आपने अपने हाथ की तरफ रखनी है, दूसरी साइड से इसको कट करना है, वरना आपका हाथ ज़ख्मी भी हो सकता है। ओके, अब इसको जो भी शेप आपके पास कटर्स हैं या नहीं है, कुछ भी लेके आप जो है मेरे पास थे तो मैंने सारे ही ट्राई कर दिए, <laughs> तो आप लोग पास जो हो वो आप यूज़ कर लें। अब जो मैंने उठा लिया था, मैंने फिर उसका पेड़ा बनाया है और फिर मैंने उसी तरीके से मैदा लगा के मैं ये आ, बेल रही हूँ, वरना ये चिपक रहा था। लगा के इसको थोड़ा सा, बिल्कुल चिपकाना नहीं है, चिपक गया तो ख़राब हो जाएगा, फिर से बेलना पड़ेगा। फिर मैं यही बात बता रही हूँ कि बॉर्डर वाली जो साइड है वो अपने हाथ की तरफ रखनी है, वरना आपका हाथ हो जाएगा ज़ख्मी, ठीक है। अगर आपके पास कटर हो और आप काटें तो वो ये चीज़ का ध्यान रखें। अब मैंने सारे काट लिए हैं, बना लिए हैं। अब मैं इसको जा रही हूँ फ्राई करने। मैंने थोड़ा सा ऑयल गर्म करके चेक कर लिया था, हल बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने इनको डाल देना है, बहुत ही लो फ्लेम पे, मैं बार बार कह रही हूँ, दम वाली आंच नहीं, <laughs> थोड़ी सी ज़्यादा, दम से थोड़ी सी ज़्यादा, लेकिन बस लो फ्लेम पे आपने करना है। और इसको थोड़ा थोड़ा सी देर में ना पलटते रहना है। मैं इसी तरीके से करती हूँ तो वो हर साइड, दोनों साइड से इक्वली हो जाता है। एक साइड छोड़ देंगे, पड़ा रहेगा तो वो ख़राब हो जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा हुआ ब्राउन तो मैंने टर्न कर लिया इस तरीके से, ज़्यादा देर नहीं छोड़ती, टर्न करती रहती हूँ। अब ये बन चुके हैं, बिल्कुल डन हो चुके हैं ये, बिल्कुल देख लें आप।
वन टू एंड थ्री मैंने बना ली है। अब आप लोग भी जल्दी से बनाएं, यकीनन आपको पसंद आई होंगी और अच्छी भी लगेंगी। और आप लोग ट्राई करके मेरे साथ एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।